नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, एक बार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के अंदर। वहीं दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करें। वहीं इस वीडियो को जल्द से ज़्यादा शेयर जरूर करें। Rajasthan विधानसभा चुनाव 2023 का बिगुल बज चुका है, जिसके अंदर हर राजनीतिक दल या BJP पार्टी हो या चाहे Congress पार्टी हो, हर पार्टी अपने प्रचार में जुट चुकी है। वहीं ABP news, Times Now, Phalodi सट्टा बाजार और भारत की पांच बड़ी एजेंसियों rajasthan की जनता के आधारित Opinion Poll जारी कर दिया। इस Opinion Poll के अनुसार किसकी बन रही है सरकार, किसको हार का मुंह देखना पड़ेगा, इस वीडियो में देंगे हम आपको पूरी जानकारी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वहीं 25 नवंबर 2023 को होने वाले rajasthan के अंदर विधानसभा चुनाव, अगर आप rajasthan किस क्षेत्र से हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और rajasthan के अंदर अब की बार किसकी सरकार बनती नजर आ रही है। वहीं मैं आपको बता दूं कि rajasthan के अंदर एक रिवाज है कि एक बार BJP की सरकार और एक बार Congress की सरकार। रिवाज के अनुसार दोस्तों अब की बार BJP की सरकार बनती नजर आ रही है, लेकिन Opinion Poll के अनुसार फिर बन सकती है Congress पार्टी की सरकार। और बात करें rajasthan की सर्वप्रथम सीट बीकानेर की, तो बीकानेर में कुल सात सीटें, सात में से पांच Congress पार्टी को और दो BJP पार्टी को मिलती नजर आ रही है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए rajasthan की अगली सीट बाड़मेर की, तो बाड़मेर में कुल सात सीटें, सात में से यहाँ पर भी Congress को बड़ा बहुमत, चार सीटें, BJP पार्टी को दो सीटें और Congress पार्टी को एक सीट मिलती नजर आ रही है KDX News Opinion Poll के अनुसार। वहीं दोस्तों बात करी जाए उदयपुर की कुल आठ सीटों पर, तो आठ में से Congress पार्टी को फिर से यहाँ बड़ा बहुमत और BJP पार्टी को तगड़ा झटका लगता है नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर Congress पार्टी को पांच सीटें और BJP पार्टी को ओनली फॉर तीन सीटें हासिल हुई है। बात करी जाए झालावाड़ की कुल चार सीटों पर, तो चार में से Congress पार्टी को यहाँ पर तीन सीटें, BJP पार्टी को एक सीट और अदर पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है। Opinion Poll के अनुसार BJP पार्टी का सुपड़ा साफ होता दिखाई दे रहा है। चित्तौड़गढ़ की बात करें, चित्तौड़गढ़ में Congress पार्टी को तीन सीटें और BJP पार्टी को दो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है rajasthan विधानसभा चुनाव 2024 के अंदर। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट कोटा जिला की कुल छह सीटों पर, तो छह में से Congress पार्टी को चार सीटें, BJP पार्टी को दो सीटें और अन्य पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट जयपुर जिला की, तो जयपुर में यहाँ पर Congress पार्टी को बड़ा ही बहुमत मिलता हुआ बारह सीटों का आकलन, BJP पार्टी को सात सीटें और अन्य पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। भरतपुर की कुल सात सीटों पर बात कही जाए तो सात में से Congress को यहाँ पर बड़ी जीत हासिल होती नजर आ रही है। चार सीटें Congress पार्टी को और BJP पार्टी को तीन सीटें हासिल होती नजर आ रही है। अलवर की कुल ग्यारह सीटों पर बात करी जाए तो ग्यारह में से Congress पार्टी को आठ सीटें और BJP पार्टी को तीन सीटें प्राप्त होती नजर आ रही है और अन्य पार्टी का सुपड़ा साफ होता दिखाई दे रहा है। बात करी जाए सीकर की कुल आठ सीटों पर, तो आठ में से Congress पार्टी को पांच सीटें, BJP पार्टी को तीन सीटें और अदर पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार।
वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट झुंझुनू की, तो झुंझुनू में कुल सात सीटें हैं, सात में से कांग्रेस पार्टी को चार सीटें, BJP पार्टी को दो सीटें और अन्य पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए भीलवाड़ा की कुल सात सीटों पर, तो सात में से कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर पांच सीटें, BJP पार्टी को दो सीटें और अदर पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए राजसमंद की कुल चार सीटों पर, तो चार में से यहाँ पर दोनों को समांतर सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी BJP पार्टी को दो सीटें और कांग्रेस पार्टी को भी दो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है ओपिनियन पोल के अनुसार। हनुमानगढ़ की कुल पांच सीटों पर बात की जाए तो पांच में से कांग्रेस को बड़ा ही बहुमत और BJP पार्टी को तगड़ा झटका लगता नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को तीन और BJP पार्टी को दो सीटें प्राप्त होती नजर आ रही है। वहीं दोस्तों नागौर जिले में कांग्रेस पार्टी ने BJP पार्टी को सबसे तगड़ा झटका देते हुए सात सीटें प्राप्त की है और BJP पार्टी को तीन सीटें हासिल हुई है दस सीटों में से। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट हनुमानगढ़ की कुल पांच सीटों पर, तो पांच में से दो BJP पार्टी को और तीन कांग्रेस पार्टी को प्राप्त होती नजर आ रही है rajasthan विधानसभा चुनाव 2024 के एबीपी न्यूज सर्वे के अनुसार। बात करी जाए जोधपुर की कुल दस सीटों पर, तो दस में से कांग्रेस पार्टी को फिर पांच सीटें नजर, नजर आ रही है, BJP पार्टी को तीन सीटें और अदर पार्टी का खाता खुलता हुआ दो सीटें हासिल होती नजर आ रही है अब की बार। बात करी जाए गंगानगर की कुल छह सीटों पर, तो छह में से BJP पार्टी को यहाँ पर चार सीटें, कांग्रेस पार्टी को दो सीटें और अदर पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए चाहे उदयपुर की, तो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को पांच सीटें और BJP को तीन सीटें हासिल हुई है। अलवर की बात करी जाए तो अलवर को अलवर में कांग्रेस पार्टी को आठ सीटें और BJP पार्टी को तीन सीटें हासिल हुई है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और आप rajasthan की किस क्षेत्र से हमारे वीडियो को देख रहे हो कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले, और rajasthan के अंदर अब की बार किसकी बन रही है सरकार वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। क्या आप कांग्रेस पार्टी के सपोर्ट में है तो कांग्रेस पार्टी के लिखे आई लव कांग्रेस पार्टी, और BJP पार्टी के सपोर्ट में है तो आई लव BJP पार्टी जरूर लिखे। जय हिंद, जय भारत।